जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Dabang classes पर। तो दोस्तों, आज हम लेके आए हैं जो आपका CRPF TRADESMEN exam 2023 हो रहा है, इसकी 1 जुलाई 2023 की फ़र्स्ट शिफ्ट में जो भी क्वेश्चन पूछे गए हैं सभी क्वेश्चन लेके आए हैं। और इसके अलावा मैथ रीजनिंग में कहाँ से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, कैसे क्वेश्चन आ रहे हैं, कितना जो कैंडिडेट है अटेंड कर पा रहे हैं, ये सब कुछ आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें और आपको क्या पढ़ना चाहिए, आपका अगर नेक्स्ट डे या आगे आपका एग्जाम है तो आपको क्या-क्या पढ़ना चाहिए, ये सब कुछ आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो चलिए यहाँ पर स्टार्ट करते हैं। और जो भी चैनल पे नए हो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, क्योंकि हम आपको फुल डिटेल देने वाले हैं। और डेली इसी तरह के जो आपकी शिफ्ट वाइज शिफ्ट आपको एनालिसिस मिलेगा, सभी क्वेश्चन के बारे में पता चलेगा कि कैसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन के बटन जरूर प्रेस कर लीजिए ताकि जैसे ही हम वीडियो अपलोड करें आप तुरंत ही देख पाए। देखिए, पहला क्वेश्चन पूछा गया था कि विलोम का विलोम शब्द क्या होता है। तो विलोम का ही विलोम शब्द पूछ लिया गया था। तो विलोम का मतलब होता है कोई भी चीज़ उल्टा होना, जैसे कि आगे का पीछे मतलब क्या होता है, उल्टा होना। तो विलोम का विलोम शब्द क्या हो जाएगा, सीधा हो जाएगा। राइट आंसर क्या था, सीधा था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था कि अनुच्छेद इक्यावन ए का संबंध किससे है। तो जो अनुच्छेद इक्यावन है इसका संबंध किससे है, तो मौलिक कर्तव्य से है। संविधान के भाग चार ए में निहित, कभी-कभी भाग पूछ लेता है कि भाग चार ए में क्या है, तो मौलिक कर्तव्य है। और इक्यावन ए के तहत ही मौलिक कर्तव्य को बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर में जोड़ा गया था। देखिए, मौलिक कर्तव्य जो कि सोवियत संघ रूस से लिया गया है। कभी-कभी पूछा जाता है कि मौलिक कर्तव्य किस देश से लिया गया है, तो रूस से लिया गया है। उन्नीस सौ छिहत्तर में अपनाए गए संविधान संशोधन के बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा भारतीय नागरिकों के लिए मौलिक कर्तव्य को यहाँ पर जोड़ा गया था। वर्तमान में भारतीय संविधान में अनुच्छेद इक्यावन ए के तहत ग्यारह मौलिक कर्तव्य है। तो जो अगर पूछ लिया जाता है कि मूल संविधान में कितने मौलिक कर्तव्य थे, तो मूल संविधान में एक भी मौलिक कर्तव्य नहीं थे। कभी-कभी क्वेश्चन ऐसा पूछ लिया जाता है और लोग सभी कैंडिडेट दस लगा के आ जाते हैं, ये गलत है। देखिए, मूल संविधान जो था, जब, जब जो का आपको पता है कि मूल संविधान कब स्थापित किया गया था, लागू किया गया था, तो उन्नीस सौ पचास में लागू किया गया था और तब मौलिक कर्तव्य एक भी नहीं थे। जोड़ा कब गया था, तो दस मौलिक कर्तव्य को बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के तहत जोड़ा गया था। और इसके बाद जो कि छियासीवें संविधान संशोधन दो हज़ार दो में ग्यारहवां मौलिक कर्तव्य जोड़ा गया था। और अब वर्तमान में कितने हैं, तो वर्तमान में ग्यारह मौलिक कर्तव्य हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था और आपको एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ बताएंगे कि क्वेश्चन और कहाँ से बन सकता है। हर क्वेश्चन के बारे में आपको डिटेल में बताया जाएगा। प्लीज़ चैनल पर नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। देखिए, भारत की सबसे बड़ी नदी कौन सी है, तो भारत की जो सबसे बड़ी नदी है वो गंगा नदी है। तो देखिए, इसकी कुल लंबाई कितनी है, पच्चीस सौ दस है। और कभी-कभी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि भारत की सबसे बड़ी सहायक नदी कौन सी है, तो सहायक नदी पूछ ले तो यमुना नदी है। सहायक मतलब क्या होती है, जो किसी नदी की सहायता करती है। तो देखिए, ये जो यमुना नदी है वो गंगा की ही सबसे बड़ी सहायक नदी है और पूरे भारत की भी सबसे बड़ी सहायक नदी कौन सी है? यमुना नदी है। इसके अलावा अगर पूछ लिया जाए विश्व की सबसे लंबी नदी कौन सी है, तो विश्व की सबसे लंबी नदी है नील नदी, जो कि मिस्र में बहती है। और इसके बाद पूछ लिया जाए कि विश्व की सबसे बड़ी नदी कौन सी है, तो वो अमेजन नदी है, जो कि दक्षिण अफ्रीका में बहती है। ये दोनों आपसे पूछ लिया जा सकता है कि विश्व की सबसे बड़ी नदी अमेजन नदी है, विश्व की सबसे लंबी नदी नील नदी है, और भारत की सबसे बड़ी सहायक नदी कौन सी? यमुना नदी है। भारत की सबसे बड़ी नदी और सबसे लंबी नदी कौन सी है? गंगा नदी है। ये क्वेश्चन आपसे पूछ सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर देखिए पूछा गया है तुगलक वंश किस शताब्दी में स्थापित किया गया था, तो, तो इसका राइट आंसर होगा चौदहवीं शताब्दी में स्थापित किया गया था। और सन पूछ लिया जाए तो 1320 से 1325 तक इनका कार्यकाल था, यह आपसे पूछ लिया जा सकता है। इसकी स्थापना किसने की थी तुगलक वंश की, तो ये गयासुद्दीन तुगलक के द्वारा की गई थी। यहाँ पर 1425 होगा, ये थोड़ा सा मिस्टेक हो गया है, 1425 आएगा। नेक्स्ट यहाँ पर देखिए पूछा गया है कोशिका की आत्महत्या थैली किसे कहा जाता है, तो कोशिका की जो आत्महत्या थैली है वो किसे कहा जाता है? लाइसोसोम को कहा जाता है। तो कोशिका की आत्महत्या थैली लाइसोसोम को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था ताउते तूफान कब आया था, तो अगर पूछ लिया जाए ताउते तूफान भारत में कब आया था, तो मई 2021 में आया था। सभी ऑप्शन कैसे थे? मई 2021, मई 2020, मई 2022, मई 2023। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? मई 2021 में आया था। 16 मई से 18 मई तक ये क्या कहते हैं भारत में प्रभावित रहा था। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट पूछा गया है भारत का एकमात्र तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है, तो भारत का जो एकमात्र तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान है उसका नाम क्या है? कीबिल लामजाओ राष्ट्रीय उद्यान, जो कि भारत के मणिपुर राज्य में स्थित है। मणिपुर राज्य के बिष्णुपुर जिले में स्थित एक राष्ट्रीय उद्यान है। यह पूर्वोत्तर भारत में स्थित 40 वर्ग किलोमीटर के क्षेत्रफल वाला विश्व में इकलौता तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान है। तो देखिए, ये तो विश्व का इकलौता तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान है जो कि मणिपुर की विश्व प्रसिद्ध लोकटक झील में स्थित है। तो यह पूछ लिया जाता है कि भारत का एकमात्र तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है, तो केवल लामजाओ राष्ट्रीय उद्यान है। और ये किस झील में स्थित है, तो लोकटक झील में स्थित है। और किस राज्य में स्थित है, तो मणिपुर राज्य में स्थित है। आपको बस इतना याद रखना है। नेक्स्ट यहाँ पर देखिए पूछा गया है मोहम्मद बिन तुगलक ने अपनी राजधानी कहाँ स्थानांतरित की थी, तो मोहम्मद बिन तुगलक जो थे इन्होंने देखिए तेरह सौ सत्ताईस में अपनी राजधानी को दिल्ली से दौलताबाद स्थानांतरित करने का आदेश दिया। इसके बाद दौलताबाद को देवगिरी के नाम से भी जाना जाता है वर्तमान में भी। और ये कहाँ स्थित है, तो महाराष्ट्र में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था सिकंदर की उपाधि किसने धारण की थी, तो सिकंदर की उपाधि अलाउद्दीन खिलजी ने धारण की थी। अलाउद्दीन खिलजी के बारे में बहुत से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो अलाउद्दीन खिलजी बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है अलाउद्दीन खिलजी के बारे में। चलिए नेक्स्ट यहाँ पर अगर बात करें गजेंद्र का संधि विच्छेद पूछा गया था, तो गजेंद्र का जो संधि विच्छेद क्या दिया गया है और द्वंद्व समास से एक क्वेश्चन पूछा गया था। गजेंद्र का देखिए, गजेंद्र जो कि गुण संधि का उदाहरण है, इसको किस प्रकार से विच्छेदित कर सकते हैं, तो गज धन इंद्र के नाम से इसे विच्छेदित कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया था सिंधु सभ्यता की सबसे बड़ी इमारत कौन सी है, तो सिंधु सभ्यता की सबसे बड़ी इमारत है मोहनजोदड़ो में स्थित अन्नागार। ये क्वेश्चन आपका पूछा गया था। तो दोस्तों अगर आप लोगों का जिसका भी एग्जाम था आज, वो अगर इस वीडियो को देख रहे हैं तो इसके अलावा जो भी आपको एक्स्ट्रा क्वेश्चन पूछा गया जरूर बताएं। और इसके अलावा मैथ और रीजनिंग में बात करें तो रीजनिंग में आपसे पाँच जो है वो आकृति वाले क्वेश्चन आज पूछे गए थे। इसके अलावा पाँच जो है आपसे जैसे कथन वो आते हैं आपके स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन पूछे गए थे और सिंपल रक्त संबंध और इससे ही क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। मतलब रीजनिंग आपकी बहुत ही सरल पूछी जा रही है, आप रीजनिंग में कम से कम तेईस चौबीस तो आराम से ही सही करके आओगे। और मैथ की बात करें तो मैथ में सी आई और एस आई से क्वेश्चन पूछे गए थे। इसके अलावा शंकु गोला के दो क्वेश्चन आए थे। ज़्यादा क्वेश्चन, ज़्यादा पेपर हार्ड नहीं पूछा गया था, नॉर्मल ही पेपर पूछा गया था। हिंदी में यही समास आ रहा है और अलंकार आया था, संधि विच्छेद करने को आया था। इतने ही क्वेश्चन आ रहे हैं। नॉर्मल हिंदी भी आ रही है, पर्यायवाची, विलोम शब्द और आपके मुहावरे पूछे जा रहे हैं। इसके अलावा बात कर ले मैथ, रीजनिंग हो गया और आपका जीके हो गया। जीके में करंट अफेयर अभी नहीं देखने को मिल रहा है, तो करंट अफेयर जो है वो एक दो दिन बाद स्टार्ट हो जाएगा। ज़्यादा मिडिवल हिस्ट्री नहीं पूछेगा, करंट अफेयर ही पूछने वाला है, तो करंट अफेयर पे ज़्यादा फोकस करें। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना, चैनल पर नए हो तो चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट एनालिसिस के साथ, जब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।